हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोगों को बात करने वाले हैं CITS entrance exam के फिटर को क्वेश्चन को हम लोग कर रहे हैं, जिसमें मैं ऑलरेडी आप लोग को एक से लेकर 230 तक क्वेश्चन को करा दिया हूं। उन सभी का वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा फिटर प्लेलिस्ट से, तो उन सभी वीडियो को आप लोग सीरियल वाइज देख जाइए, जिससे एक सौ दो सौ तीस क्वेश्चन तक आपकी तैयारी हो जाए। आज इस वीडियो में 230 से आगे के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और उसके आंसर को भी जानेंगे, जो कि आपके CITS के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, CITS entrance में बैठ रहे हैं तो। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं 231 नंबर का क्वेश्चन है, Stone's process is use to manufacturing. Austin की विधि का उपयोग निम्न के निर्माण में किया जाता है। किसके निर्माण में किया जाता है? Wrought iron, grey cast iron या मेलिबल, मेलिबल कास्ट आयरन या नन ऑफ this. तो इसका जो 231 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑस्टन जो प्रोसेस होता है ये कच्चा लोहा यानी कि रॉट आयरन बनाने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं 232 नंबर पे। 232 नंबर का क्वेश्चन देखिएगा, दिया है कि सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी अंश ट्रिएंगल्स, ठीक है, are used for mentioning the surface finish in the drawing according to ISI BIS mention. How many triangles are shown for the surface having surface finish less than 60 microns? यानी कि दिया है कि ड्राइंग पर ISI और BIS के अनुसार सरफेस फिनिश को दर्शाने के लिए 60 अंश कोण वाले त्रिभुज का प्रयोग करते हैं। बताइए कि 16 माइक्रोन में कम सरफेस की फिनिशिंग के लिए कितने त्रिभुज की चिन्ह प्रयोग में लाएंगे। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो 4 त्रिभुज प्रयोग में लाते हैं, करेक्ट आंसर 4 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं 233 नंबर। 233 नंबर का क्वेश्चन पढ़िएगा और इसका आंसर बताइए। 233 नंबर का क्वेश्चन है, which of the following material has maximum ductility, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ अधिकतम आघातवर्धनीय होता है? ये डक्टिलिटी यहाँ पे होगा, उसी का आघातवर्धनीय होता है। आघातवर्धनीय ने क्या मतलब होता है कि जो धातु का ऐसा गुण जिसे खींचकर तार में बदला जा सके। तो बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ अधिकतम आघातवर्धनीय है, तो यहाँ पे ऑप्शन है mild steel, medium carbon steel, high carbon steel या कास्ट आयरन। तो यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन माइल्ड स्टील, यानी कि मृदु स्टील जो, स्टील जो होता है ये काफ़ी डक्टिलिटी होता है, आघातवर्धनीय धातु होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 234 नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, the taper is used in spindle nose of the head stock. Head stock के स्पिंडल नोसिंग में प्रयुक्त टेपर होते हैं, कैसा टेपर होता है ये बताना है आपको। तो जो टेपर यहाँ पे बत-, बनाया जाता है, taper use in spindle nose is Morse taper होता है, करेक्ट आंसर 4 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है 235 नंबर दिया है, which one of the following steel is used for welding assemble, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्टील का उपयोग वेल्डिंग असेंबल के लिए किया जाता है? ऑप्शन है mild steel, medium carbon steel, high carbon steel या Killed steel. तो यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा 235 का ए, माइल्ड स्टील जो होता है ये एक स्टील का उपयोग वेल्डिंग असेंबल के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 236 नंबर का देखिएगा। 236 नंबर का क्वेश्चन है, as the diameter of the work piece decrease the spindle speed for the same cutting speed. दिया है कि कार्य का टुकड़े का व्यास जैसे जैसे घटता है स्पिंडल की स्पीड उसी कर्तन चाल के लिए क्या होता है, बढ़ता जाता है, इंक्रीज करता है, डिक्रीज करता है यानी घटता जाता है, रिमेन्स the same वही रहता है, या नन ऑफ this. तो यहाँ जो 236 का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो है इंक्रीज कर जाता है कार्य के टुकड़े का व्यास को जैसे जैसे घटता जाता है, व्यास जैसे जैसे घटता जाता है स्पिंडल की स्पीड क्या होती जाती है, बढ़ती जाती है। Correct answer. नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, in three C eight carbon steel thirty shown in, एक सिंबल दिया हुआ है तीस सी एट कार्बन स्टील में तीस किसको डिनोट करता है। चलिए यहाँ पे ऑप्शन आप लोगों के पास है, किसको डिनोट करता है, थ्री थर्टी सी एट में कार्बन स्टील तीस किसको दर्शाता है, तो ये दर्शाता है दो सौ सैंतीस का कार्बन की प्रतिशत को दर्शाता है, यानी कि तीस सी का मतलब हो गया यहाँ तीस परसेंट कापर कार्बन है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दो सौ अड़तीस नंबर, 238 नंबर का क्वेश्चन दिया है, which one of the following dimension shown in the largest tolerance. तो इसमें कौन सा लार्जेस्ट टॉलरेंस दिखाता है 238 का, यहाँ पे ऑप्शन भी दिया है, चालीस दिया है, प्लस माइनस पॉइंट वन हो जाएगा, उसके बाद चालीस प्लस पॉइंट टू और माइनस जीरो पॉइंट टू, और तीसरा दिया है पचास के अधिकतम tolerance plus zero point zero one और minimum minus zero point zero one, और अगला जो चौथा नंबर का ऑप्शन दिया है ये प्लस फोर्टी पे प्लस वन पॉइंट जीरो से माइनस वन पॉइंट जीरो। तो यहाँ अधिकतम टॉलरेंस यहाँ पे कौन सा होगा, दो सौ अड़तीस का आपको करेक्ट आंसर बताना है। देखिए मैक्सिमम टॉलरेंस, लार्जेस्ट टॉलरेंस निकालने के लिए, सबसे बड़ी टॉलरेंस निकालने के लिए इनके जो लिमिट दिया होता है यही आप लोगों को चेक करना होता है कि कौन सा लिमिट अधिकतम। तो ये सभी पॉइंट में है तो ये तो होगा नहीं। अब यहाँ पे देखिए एक प्लस में भी दिया जा रहा है और एक माइनस में दिया जा रहा है। मान लीजिए कि ये लाइन है और यहाँ पे जीरो है, एक प्लस में है और एक माइनस में है, ये प्लस वन है और ये माइनस वन है, तो इन दोनों के बीच की दो खाने हैं ना, तो ये इस वजह से अधिकतम दूरी किसको दिखाएगा, फोर नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दो सौ उनतालीस नंबर दिया है, which one of the following element can be use to make steel tougher and harder. निम्नलिखित में से कौन से एक तत्व का उपयोग इस्पात दृढ़ और कठोर बनाने के लिए किया जाता है। अब ऑप्शन है आपके पास सल्फर, सिलिकॉन, फास्फोरस, मैग्नीज। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। मैग्नीज जो होता है एक तत्व जो जिसका उपयोग करके इस्पात को दृढ़ और कठोर बनाने के लिए किया जाता है। किसका उपयोग करते हैं, मैग्नीज का, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, देखिए मैं सीरीज जो चलाया हूँ ये आपको लगभग लगभग मैं एक हज़ार क्वेश्चन की सीरीज लेकर आया हूँ। फिटर से हैं तो आपकी तैयारी अच्छे से हो जाएगी।
और उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, आप वहां से ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, a dimension is stated as five twenty five S in drawing the lower unit is. एक ड्राइंग में परिमाप जो दिया है 525 एच दिया है, प्रदर्शित किया जाता है, इसकी निम्न इकाई क्या है? तो इसकी निम्न इकाई आपको बताना है। यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है 24.7 mm, 24.85 mm और 25 mm या 25.021 mm। तो यहाँ करेक्ट आंसर 25 है ना, तो 25 वाला ही करेक्ट आंसर हो जाएगा, 25.00 mm ना। नेक्स्ट क्वेश्चन 240 नंबर का देखिएगा, और आंसर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में आंसर को भी बताते रहिए जिससे आपकी रिपीट हो पाए। चलिए दिया which one of the following element can be use to make steel brittle. निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्व का उपयोग इस्पात भंगुर बनाने के लिए किया जाता है? इस्पात को भंगुर बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस्पात को भंगुर बनाने के लिए जो इस हम लोग उपयोग में कर लाते हैं तत्व वो है फास्फोरस। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ट्वेंटी टू फोर टू यानी कि दो सौ बयालीस नंबर दिया है। In engineering drawing phi represent, phi जो है ये किसको रिप्रेजेंट किया जाता है? अब देखिए आप लोगों को पता होना चाहिए फाइव जो होता है ये किसको डिनोट करता है। 242 का करेक्ट आंसर जो हो जाएगा कार्य का डाया को ये शो करता है, डाया मीन्स होता है व्यास। अब देखिए एक फाइव जिसे डिनोट करता है ये किसको डिनोट करता है? व्यास को डिनोट करता है, डायमीटर को। लेकिन एक आर भी सिंबल होता है, स्मॉल are बोलिए या कैपिटल आर, तो ये किसको, रेडियस को यानी कि त्रिज्या को डिनोट करता है। तो दोनों आपको याद रखने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 243 नंबर, 243 नंबर का क्वेश्चन है, the addition of chromium to alloy steel increase the. एक मिश्र इस्पात के साथ क्रोमियम को मिलाया जाने पे क्या बढ़ जाता है? उसकी कठोरता बढ़ जाती है, संक्षारक प्रतिरोध बढ़ जाता है, मजबूती बढ़ जाती है, इनमें से कोई नहीं। तो यदि हम लोग क्रोमियम को मिलाते हैं मिश्र इस्पात के लिए तो उसमें जो बढ़ता है वो क्या बढ़ जाता है? वो संक्षारक प्रतिरोध बढ़ जाता है उसका। बी करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकेंड नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, in drawing to draw angle thirty thirty अंश, फोर्टी फाइव अंश और सिक्सटी अंश, नाइन्टी अंश, ठीक है। यहाँ पे दिया है कि कोई भी ड्राइंग में ड्रा करना है एंगल को, 30 अंश को, 45 अंश को या 60 अंश को या 90 डिग्री को, ये जो डिग्रियां हैं ये ड्रा करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करेंगे? टी स्क्वायर का, कंपास का, डिवाइडर का या सेट स्क्वायर का। अब यहाँ देखिए आप लोग को fitter में जो क्वेश्चन है यहाँ पे आ जा रहा है, लेकिन इसका मतलब ये मत समझिए कि आपको ड्राइंग के क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलते भी हैं। ये एक तरह से आपको ये fitter का ही क्वेश्चन है। अब ये आप लोग ड्राइंग में न चले जाएगा क्योंकि fitter में भी मैक्सिमम जो वर्क होता है वो ड्राइंग पे होता है। तो ये मत समझिएगा कि यहाँ पे ड्राइंग का क्वेश्चन आ रहा है। आपके एग्जाम में आपको पता होगा ना 75 क्वेश्चन आपके टेक्निकल से रहेंगे, यानी कि fitter से क्वेश्चन रहेगा, और 25 क्वेश्चन जो रहेगा ये मैथ से रहेगा। तो ये आपको मानकर चलना है, ये किसका है, fitter का ही क्वेश्चन है। तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सेट स्क्वायर का प्रयोग करते हैं। सेट स्क्वायर देखे होंगे, दो तरह के सेट स्क्वायर होते हैं, एक एक तो होता है ये भी 45 होगा, ये भी 45 होगा, ये 90 होगा। दूसरा सेट स्क्वायर कुछ इस प्रकार आप लोग देखे होंगे, ये कुछ इस प्रकार, एक तीस होता है, ये एक साठ होता है और ये नब्बे होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, 245 नंबर। 245 नंबर का क्वेश्चन का आंसर बताइए यदि आपको पता है तो। दिया हुआ है the standard atmospheric pressure is, मानक वायुमंडलीय दाब कितना होता है। 245 का यदि आंसर आपको पता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मानक वायुमंडलीय जो दाब होता है, स्टैंडर्ड एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है वो 20, यहाँ पे करेक्ट आंसर थर्ड हो जाएगा, 12.4 एम का एस जी होता है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 246 नंबर। 246 नंबर का क्वेश्चन है, scale one ratio two is drawing indicates. ठीक है, आरेख में स्केल वन रेशियो टू किसको इंगित करता है, तो drawing made one upon two of size job size, या drawing made is double the job size, या drawing made is not as per scale, या नन ऑफ this. तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तो यहाँ है drawing made is half of job size. ठीक है, यानी कि जिसकी साइज दो होगी उसको एक यूनिट करके बनाया जा रहा है, सीधे आधा कर दिया जा रहा है ना। तो ये देखिए, ये भी ड्राइंग का क्वेश्चन है, ये आपका जॉब बनाना रहता है fitter में, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो आप लोगों का जो दिमाग में रहता है, आप लोग कमेंट भी करते रहते हैं सर ड्राइंग के भी क्वेश्चन आते हैं, तो ड्राइंग का क्वेश्चन नहीं आता है। हालांकि जॉब भी एक fitter का ही इंक्लूडिंग है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है जॉब बनाना fitter में, तो वहाँ से क्वेश्चन पुटअप कर सकता है, जो कि आपके थ्योरी से क्वेश्चन है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, दो सौ सैंतालीस नंबर दिया है, the angle between the full face and ground in surface of flank is known as. Flank का टूल फेस और भूमि सिरा सतह के बीच के कोण का कोण को जाना जाता है, किस कोण को जाना जाता है, लिप कोण को, कटिंग कोण को, रेक कोण को या रिलीफ कोण को। तो यहाँ दो सौ सैंतालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा। सी बोले तो रेक एंगल करेक्ट आंसर हो जाएगा ना। अगला क्वेश्चन देखिए, दिया हुआ है, दिया है which of the following is not provide in a PNP transistor. PNP transistor में निम्नलिखित में से क्या प्रदान नहीं किया जाता है, बेस, कलेक्टर, एमीटर या हीटर। तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा हीटर पीएनपी ट्रांजिस्टर में प्रोवाइड नहीं किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दो सौ उनचास नंबर का। दो सौ उनचास number, the rake angle of H S S. H S S का मतलब होता है, मतलब क्या होता है, high speed steel tool for cutting mild steel is zero degree Celsius, seventy degree Celsius, twenty two degree Celsius या सिक्सटीन डिग्री सेल्सियस। कहने का मतलब है मृदु इस्पात काटने के लिए हाई स्पीड High speed steel tool का रेक कोड कितना होना चाहिए? तो इसका जो रेक कोड होता है वो होता है ग्यारह डिग्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, Trammel is used for the marking of specially, जो ट्रेमल है उसका यूज किसके लिए करते हैं? ट्रेमल विशेष रूप में किसकी मार्किंग के लिए प्रयोग की जाती है? स्ट्रेट लाइन के लिए, सीधी लाइन के लिए, या बिग सर्कल एंड आर्क्स के लिए यानी कि बड़े वृत्त और चाप के लिए, या स्मॉल सर्कल और आर्क्स के लिए यानी कि छोटे वृत्त और चाप के लिए, या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, बिग सर्कल और आर्क के लिए यानी बड़े वृत्त और चाप के लिए इसका प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, दो सौ इक्यावन नंबर, दो सौ इक्यावन नंबर का क्वेश्चन है, which of the following lubricant is required during thread cutting on brass. निम्नलिखित में से स्नेहनों में से कौन सा पीतल पर चूड़ी काटने के दौरान आवश्यक होती है? तो आवश्यकता किसके दौरान होता है? चूड़ी काटने के दौरान। तो यहाँ पे ऑप्शन है मल्सीफाइड ऑयल का, या मिनरल लीड ऑयल का, या ग्राफिक का, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, कोई आवश्यक नहीं होता है स्नेहन का। जब हम क्या करते हैं पीतल पर चूड़ी काटने के दौरान कोई स्नेहन का आवश्यकता नहीं होती। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, which which angle is not affected while grinding the drill. यहाँ पे एंगल होगा, थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है तो इसको देख लीजिएगा। दिया है कि यहाँ पे ड्रिलिंग गाइड करते समय कौन सा कोड प्रभावित नहीं करता है, तो कौन सा कोड होता है? कर्तन कोड, हेलिक्स कोड, या लिप्स क्लियरेंस कोड, या उपयुक्त में से सभी। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा B, helix code correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ट्वेंटी टू फिफ्टी थ्री यानी कि दो सौ तिरपन नंबर दिया है, the include angle of centre for heavy work is, भारी कार्य के लिए सेंटर का शामिल कोण कितना होता है? पैंतालीस डिग्री, ठीक है, या साठ डिग्री, या यहाँ पे पचास डिग्री, या पचहत्तर डिग्री। तो शामिल कोण कितना होता है? ये करेक्ट आंसर दो सौ तिरपन का क्या हो जाएगा? साठ डिग्री करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, दिया है in a three phase power, in a three phase power supply number of wire used in, तीन कला शक्ति आपूर्ति में प्रयुक्त तारों की संख्या कितनी होती है? दो होता है, तीन होता है, चार होता है, या पाँच होता है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? दो सौ चौवन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा गाइस? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन होता है ना, तीन फेज पावर सप्लाई में नंबर ऑफ वायर्स कितने होते हैं? तीन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, दिया है if A ratio B is three ratio four then B ratio C is eight ratio nine then A ratio C आपको बताना है। तो देखिए ए रेशियो बी दिया हुआ है, बी रेशियो सी दिया हुआ है, तो ए रेशियो सी आपसे पूछा हुआ है। तो ए रेशियो सी को हम लोग क्या लिख सकते हैं? चलिए यहाँ पे करते हैं हम, ए रेशियो सी को हम लोग क्या लिख सकते हैं? ए अपान सी लिख सकते हैं। ए अपान सी को क्या लिखा जा सकता है? आप लोग थोड़ा सा ध्यान देंगे, ए रेशियो सी को हम लिख सकते हैं ए अपान बी A upon B into B upon C लिखा जा सकता है, क्योंकि बी से बी कैंसिल हो जाएगा तो ए अपान सी बचेगा। अब चलिए ए अपान बी दिया हुआ है, यानी ए ए रेशियो बी दिया हुआ है कितना है थ्री अपान फोर, ऐसे बी रेशियो सी भी दिया हुआ है कितना है एट रेशियो नाइन। अब चार दूनी आठ, तीन तिली के नौ, यानी कि क्या आ जाएगा ए रेशियो सी दो बटा में तीन, यानी कि दो रेशियो तीन, और दो रेशियो तीन किसमें है वो सी ऑप्शन में है, करेक्ट आंसर तीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, sine bar is used for, sine bar का प्रयोग किस लिए करते हैं? यहाँ पे ऑप्शन है आपके पास, साइन बार का प्रयोग क्यों किया जाता है? ड्रिलिंग के लिए, जाब की लेवलिंग करने के लिए, टेपर जाब का कोण ज्ञात करने के लिए, या छेदों का व्यास मापने के लिए, या थ्रेड प्रोफाइल परीक्षा करने के लिए। तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, टेपर जाब को कोण ज्ञात करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दो सौ सत्तावन नंबर दिया है C U plus P B plus Z N, ठीक है, L I are also known as, इसको किस नाम से जाना जाता है? मिश्र धातु को लीड पीतल के रूप में, टीन पीतल के रूप में, या एल्युमिनियम पीतल के रूप में, या गिल्डिंग पीतल के रूप में। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? लीड पीतल के रूप में जाना जाता है। कॉपर और जिंक और सीसे के मिश्रण को क्या कहा जाता है? लीड पीतल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है external thread are checked by, जो एक्सटर्नल थ्रेड काटे जाते हैं उसको किसके द्वारा चेक किया जाता है? बाहरी चूड़ी का परीक्षण किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन है यहाँ पे रिंग गेज के द्वारा, प्लग गेज के द्वारा, थ्रेड प्लग प्लग गेज के द्वारा, या स्क्रू रिंग गेज के द्वारा। तो ये क्वेश्चन का आंसर आप सभी को पता होना चाहिए, बिल्कुल इजी क्वेश्चन और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रिंग गेज के द्वारा एक्सटर्नल थ्रेड की चेकिंग की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दो सौ उनसठ नंबर दिया हुआ है gun metal is an alloy of, जो गन मेटल होता है वो किसका किसका मिश्र धातु होता है, यानी कौन कौन से मिश्र धातुओं से मिलाकर बना होता है। तो देखिए गन मेटल जो होता है ये तांबा, टीन और जिंक से मिलता है, और तांबा टीन हमारा कौन से ऑप्शन में है? तीसरे ऑप्शन में है तांबा, टीन और जिंक, करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी से गन मेटल बनाया जाता है, याद रखिएगा गन मेटल का ये इंपॉर्टेंट है, तांबा, टीन और जिंक का बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, an angle of metric thread is, तो मैट्रिक थ्रेड का एंगल आपको बताना है। 260 में मैट्रिक एंगल कितना होता है? तो ये होता है 60 डिग्री, ये याद रखिएगा मैट्रिक थ्रेड का एंगल कितना होता है 60 डिग्री, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। तो इस प्रकार मैं आप लोगों को 260 तक आज की वीडियो में रहने देता हूँ। 260 की क्लास को हम लोग आगे कंटिन्यू करेंगे, उस सभी का प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में fitter क्लास की मिल जाएगी, जो कि आपको जाकर सीरियल वाइज देख लेना है, आपके CITS एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। और यदि आपने पीडीएफ डाउनलोड नहीं किया तो पीडीएफ को भी डाउनलोड कर लीजिएगा, जिसमें आपको मैक्सिमम क्वेश्चन अधिक से अधिक पढ़ सकें। आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो हेल्पफुल लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को Subscribe कर दीजिएगा कि आने वाले CITS से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन आपको मिल पाए। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video.